उतरपर्देश में लेकपाल संग प्रांती संगठन के आहवान पर पिछले 16 दिनों से सभी जिलों में वेतनमान तथा पदोनत सहित आठ सूत्री मांगों को लेकर धर्ना परदर्शन किया जा रहा है ऐसे में जिले के सभी लेकपाल अपनी राज की ड्यूटी छोड़कर धर्ना परदर्शन कर रहे हैं जिसमें तमाम जनपदों में इनके खिलाफ कठोर कारेवाही की गई है अब शासन के निर्देश पर जिलाधिकारी के द्वारा जिले की लेकपाल संके पद अधिकारियों की बैठक की जा रही है और इन लोगों को काम पर वापस लाने की बाचीश जा रही है गही पर जब धर्णा देरे जिले के तमाम लेखपालों के साथ जिला अध्यक्ष राजेंदर कुमार तिवारी से बात की तो उन्होंने बताया कि शाषन परशातन द्वारा सिर्फ हट योग अपनाया गया है जैसा की मुख्यमंतरी महोदी का एक सभाव है सभी मांगे हमारी परतीक इस्तर पर प्रस्तावित हो चुकी है केवल मुख्यमंतरी के आदेश पर शाषन आदेश जारी होना है वहे अपना हट नहीं तयाक रहे हैं और शाषन आदेश नहीं जारी करा रहे हैं जिला अधिकारी अमेटी से हम लोगों की वारता हुई मैंने जिला अधिकारी को बताया यहे प्रकरन जिला इस्तर का ना होकर परदेश इस्तर का है और जो भी मांगे हैं वह जिले इस्तर की ना होकर परदेश इस्तर की हैं इसलिए मेरा जो धरना चलदा है वह प्रांती बंदी कोई बात नहीं कर सकते हैं हमारा लेखपाल संग डरने वाला नहीं है और नाहीं वह भैबीध है वह बिलकुर निर्भीक है किसी ना किसी दिन सरकार घुठने टेकेगी और वह हमारी मांगों को मानेंगी और शाषन आदे जारी कराएगी पर शासन दमानीती से धर्णी को समाप्त करना चाहता है जो की कतेई संभव नहीं है और लेखपाल डढ़ने वाला नहीं है लेखपाल जो कदम उठा लेता है उससे पीछे नहीं रखता है जब तक कि उसको सार्थक परिनाम नहीं मिल जाता है 27 दिसंबर को हमारा कारी कर्म विधान सभा घेराव का था उसको हम लोगों की प्रांतिय संके नागरिक्ता कानून और धारा 144 को देखते हुए इस्थागित कर दिया है हम लोग शांति फिरिये करमचारी हैं हम लोग कोई ऐसा बावाल नहीं चाहते हैं जिससे सरकार और जन्ता का कोई आहित हो ऐसे में इसी संसान पर धरना तब तक चलता रहेगा जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाती है इस मामले में जिला अधिकारी अरुन कुमार ने बताया जिले में लेकपालों की द्वारा किये जाने वाले धरने में जिला परशासन की तरफ से कड़ी कारवाई की गई है जिसमें 10 लेकपालों की विरूद प्रात्मी की दर्ज कराई गई है और 27 लेकपालों को निलंबित किया गया है इसी के साथ 215 लेकपालों की सर्विस ब्रेक कर दी गई है इसी के साथ ही जिले के लेकपाल संकी परमुक पद अधिकारियों के खिलाप FIR दर्ज कराए गई है जिसके चलते 26 लेकपाल काम पर वापस आ गए हैं कल सभी लेकपालो के पद अधिकारियों को गुलाकर जिलाधिकारी ने बैठकी जिसमें जिलाधिकारी महोदे ने लेकपालो संकी पद अधिकारियों से आहवान किया कि अपनी हर्टाल खतम कर शिग्र काम पर वापस आएं जिसे जिलाधिकारी महोदे ने आगामी एक दो दिन में लेकपालों द्वारा किये जारे धर्णे को खत्म कर काम पर वावस लोटने की उम्मीद जिताई है लेकपालों की धर्णे पर चले जाने पर जनता को होरी समस्याओं की द्रस्टिगर जिलाधिकारी मोखोदे ने आयजाती निवास परमानपत्र गाउं में कंबल वित्रन्त था अलाव जिल्वाने जैसे महतवकुन कार्य को बहाल करने के लिए राजसर विभाग के अन्ने अधिकारियों की मदद लिए है इसमें लेगातर लेकवानों का जो धरना पिदर्शन हो रहा था उसमें जिला पिदर्शन की तरफ से कड़ी कारवाई की गई है अभी तक 10 लोगों के बुद्ध एफाइर की गई है और 27 लोगों को सस्पेंट किया गया है तता 215 लोगों की सर्विस ब्रेक की गई है इसमें जो इनके संके मुखे मुखे पतादिकारी है उन सभी के बुरुद्ध एफाइर भी दर्ट की गई है 26 लोग काम पे लोटे भी है कल शाम को इन सभी इनके सभी पतादिकारियों को यहाँ पर कैंप ऑफिसन बलाकर मीटिंग भी की गई तो उनसे आवन किया गया कि अपनी ज सरकार दोरा कोई वीचार नहीं किया जा रहा है हमारी मांगें बहुत दिनों से चल रही है सरकार में गई है सासन के आफ्तर पर लंबिध है परिशन ने इंपरोब करके मांगों को भेद दिया लेकिन कोई कारवाई अभी सासन दोरा नहीं की जा रहे है बित्ति-विभाग सब्सक्राइब झाल